जो गम किसी को हमने दिये वो गम तो हमने को लेने पड़ेंगे ले चलता हूँ आपको चमपापुरी चमपापुरी के बाहर चबूतरा चबूतरे पर एक बड़ा सारा जूता जो कोई परदेशी आता पहले बारह जूते मारता फिर चमपापुरी देखने जाता क्यूं मारे जाते हैं ये बारह जूते ये रहस्य है इस कहानी का और इस रहस्य को खोल रहा है उज्जनी का सेट लक्षमी धर अपने सेवक रामु के समक्ष देखो किस्मत का खेल चमपापुरी का राजा चंद्रशेज जंगल और जंगल में भी गहरा जंगल और गहरे जंगल में गहरा तलाब और गहरे तलाब में नाग भवन जहां पर रहती है नाग कन्या चंद्रवति संयोग जब प्रबल होते हैं जिन से मिलना होता है वो सहज ही आकर्षन का केंड्र बन जाते हैं तभी तो अपने पिता की मिर्तु के दुख को भूल कर और राजा चंद्रशेण के रूप पर मुख्द होकर अपने आपको समर्पित कर दिया चंद्रवती ने विवा हो गया उसी नाग भवन में उसी नाग गद्धी के उपर दोनों पती पत्नी बन कर बैठ गये यहां तक आपने सुनाते राइट अग चलते आगे देखिए उस नाग भवन में मानव दुरलब जो मनुश्यों को भी ना मिले मानव दुरलब सुखों का भंडार भरा हुआ है उस नाग भवन में रहते रहते चंदर सेन अपनी चंपापुरी को बूल गया मैं चंपापुरी से क्यों आया किसने मेरा अपमान किया किसने क्या कहा कहा कुल देवी ने बोला कैसे तुम्हारे किता से मिला कैसे तुम्हारी यह मनी मिली कैसे तुम मुझे मिले मैंने कितनी साधियां की मेरी कितनी रानियां हैं उन सब के बारे में क्योंकि पांचे महीने बीट गए कुछ ना कुछ तो बात करें गई कुछ ना कुछ दिल की बाते तो और बाते जब सुरू होती है तो बस बाते होती है और कभी-कभी तो वो बाते होती ना जिनका पेर ना जिनका हाथ ना जिनका सिर कभी-कभी ऐसा भी होता है क्योंकि काम की बाते तो बहुत थोड़ी होती है इसलिए तो बात और भकवास में अंतर तो होता ही है पर लेकिन चलो जिन्दगी की बड़ी दास्तान थी कौन रानी क कैसे मिली कैसे मिली क्या हुआ क्या हुआ क्या नहीं हुआ इन सब बातों पे चर्चा हुए और थिर चंद्रवती का हाथ पकड़ कर चंद्रषेन बोला कि वो जो 12 है ना को नामकी है अब कुछ ना-कुछ तो बोलने ही पढ़े गए ऑनामकी है वैसे पहले वो काम की थी, वैसे साधी करी थी, कहीं कोई हुआ नहीं, कुछ हुआ नहीं, और तुमने मुझे एक नहीं दो संतान देनी है, ये देवी का वचन है, और तुम ही मेरी हिर्देश्वरी बनने वाली हो, हाँ, क्योंकि जब आदमी फेकने में आता है ना, इसलिए तो कहता हूँ कि दो चीजों में बचके राकर रहा, जब बहुत प्यार आ रहा हो, तो वादा कम किया करो, क्योंकि जब आदमी प्रेम में आ रहा ना, तो बोलता है तू कहे तो आस्मान से चांद तोड़ लाओ, बै दो फुट तो उचला नहीं जा रहा, चांद तोड़ के लाएगा, पर लेकिन बोलनी में जाता है, इसलिए कहता है कि जब बहुत प्रेम आ रहा हो, तो कोई वाद लेने जा रहे हो, वो अच्छा निरने होने वाला नहीं है, प्रेम में वाइदा और क्रोध में निरने, सावधान रहना, क्रोध में निरने लेते वक्त सावधान रहना, क्योंकि क्रोध में लिया हुआ निरने कभी दी अच्छा नहीं होता है, और प्रेम में कभी-कभी वो वादा मत करना जो तुम पूरा ना कर सको होस में बस इसके बीच में जो बेलेंस बनाता है उसका नाम समाइक है अब वो बहुत नहीं लगा कि तुम ही मेरी हिर्देश्वरी हो चंद्रवती को भी मजाग सूज गई कहा कि कल कोई चोधवी मिल गई तो तुम मुझे भूल जाओगे जैसे वो काम की नहीं रहे हैं क्योंकि तुम मेरा वंस चलाने वाली हो और मैं बताता हूं तुझे चंद्रवती सच तेरे हाथ पर तेरे सिर्फे हाथ रखके बोल रहा मैंने सादिया कोई सोकिया नहीं की केवल संतान प्राती के लिए की है और वो तुम देने वाली हो तुम खुशी देने वाली हो इतना सुना चंद्रवती ने कहा ये कान जरा पास में लाओ मैं तुम्हें एक बात बताना चाहती हूं जब कान पास में लाए तो चंद्रशेन को एक बात कही उसने कि सुनो तुम पिता बनने वाले हो हैं वो तो पलंग से नीचे उत्रा जंप खाने लगा भंगडा पाने लगा नाचने लगा कूदने लगा हुर्रा खुशिया बनाने लगा ताल ठोकने लगा एकदम चंद्रवती को जोर से पकड़ लिया तू सच तो बोल रही है ना तू मजाग तो नहीं कर रही तू कहीं जूट तो क्योंकि मैं पागल हो जाओंगा कहां बाबा मैं सही बोल रही हो तुम पिता बनने वाले हो ओ ये सब्द स सुनने के लिए चंद्र सेन के कान तरस गए थे खुशी के आशू निकलने लगे उस वक्त चंद्रवती के पाउं छुए उसने क्योंकि वह उसमें लक्ष्मी है पुत्त संतान देने वाली है और कहा मेरी एक गुजारिस है तुमसे बच्चे का जनम चंपापुरी में होना क्योंकि चंद्रवती वहां के लोग मेरा मूँ देखना असुव मानते हैं मैं तुस्से कुछ नहीं मांगता तू चल आखिर लड़की को माई के कप तक रहना है आखिर जाना तो उसको अपनी सुस्राल नहीं है तू चल अपने पती की आखों में इस दर्द के भरे आस्वों को देखकर चंद्रवती ने कहा I am ready मैं तैयार हूँ चल तो सब माया समेटी चंद्रवती ने मनी के सहारे बहार आए उस जलाशाई से और एक पुश्पक बिमान तैयार किया अपनी शक्ती से और चलते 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 पहुँच गया चंपापुरी चंपापुरी के बहार एक उध्यान था वहां रुख गया वहां से सूचना भिजवाई चंद्रशेन ने कि जाओ सुबुधी महमंत्री को बोलो कि राजा चंद्रशेन अपनी तेरवी रानी के साथ आये हैं यह सूचना मिली शुबुधी को वो भी खुशी में पागल हो ग चंपापुरी को दुलहन की तरह सजा दिया और सजाने के बाद सूचना भिजवाई कि राजन रथ पहुचा दिया इस पेशल वहां घोड़ा बुला लिया गया रथ पहुचा दिया गया रथ पर चंद्रशेन और चंद्रवती को बेठाया गया और फिर चंपापुरी में परवेश कराया गया सारी जन्ता पुष्प वर्षा कर रही है उस सुन्दर सलोनी जोड़ी को देखकर जब राज महल के निकट पहुचे तो वह बारा की बारा रानिया भी नीचे उतर कर आई और बारा ने समझरे होना जो होता है राजा को तो देखके हसी और चंद्रवती को देखके फिर भी मुश्कुराई मन में पाप लेकर स्वागत किया जो करना था किया प्रवेश करवाया समय गुजरने लगा अब क्या हुआ उन बारह रानियों की एक ही मंडली बन गई वो सोच रही है क्या सोच रही है ये चंद्रवती मा बनेगी और पूरे राज्ये में इसका मान बढ़ेगा राजा इसका गुलाम बनेगा राजा इसके कहने में चलेगा हम तो गई काम से अब क्या करें भाई मन में घुटन हो रही है मन में जलन हो रही है राजा तो राज दरबार में चला जाता है बारह की बारह मिलकर के कभी हसती हैं कभी इतराती है उसे चिडाती है उससे कोई बोलता नहीं है उससे दूरी बना रखी है राजा अगर जब आता है तो हाँ बेहन तो ठीक है ना ठी हो जाता है इस चीज में रानी चंद्रवती घुट गई कस्मसाने लगी उदास रहने लगी राजा ने जब चंद्रवती का उदास चेहरा देखा कसम दिलाई कहा कि तुदास क्यों है जब उसने ये बात बताई कि मैं तुम्हारे जाने के बाद बिल्कुल महल में अकेली रह जाती हूं ओ चैंशन मतले समय हो गया कल तेरी समस्या का समाधान हो जाएगा वीरे नामे के हीरे मौती